Assalam-o-Alaikum. आज की मेरी वीडियो में मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत कुर्ती के दामन का Design शेयर करूंगी। ये देखें, सबसे पहले हम अपनी शर्ट लेंगे और शर्ट के घेरे का मेज़र करेंगे कि कितना हमारा नाप है। डबल फोल्ड करके यहाँ पर घेरे का जो मेजरमेंट है वो ग्यारह इंच है। यहाँ पर मैं आपको एक बात वाज़ेह कर दूँ कि आपने यहाँ पर जो शर्ट के एंड पर जो फोल्डिंग वाला फैब्रिक है वो नहीं छोड़ना। शर्ट का जो फ्रंट वाला हिस्सा है वो पूरा पूरा ही रखना है। यहाँ पर हम चेपी की चेपी का एक पीस लेंगे लंबाई में, जिसकी चौड़ाई तकरीबन एक इंच से थोड़ा सा कम है, और हमने चेपी की जो लंबाई है वो उतनी लेनी है जितने हमारे घेर की चौड़ाई होगी। ये देखें, एक फैब्रिक का पीस लेंगे जिसकी चौड़ाई दो इंच है। अब चेपी का जो पीस है लंबाई में जो कट किया है वो इसको इस तरीके से सेंटर में रखेंगे। दोनों साइडों से फोल्डिंग वाला फैब्रिक छोड़ देना है और सेंटर में हमने चेपी को पेस्ट कर देना है। ये देखें, लेस ली है, एक बारीक लेस है ये, और ये मैंने कागज़ पर चौकोर की शेप में कट करके पहले से रखा हुआ है। ये देखें, जो इसकी चौड़ाई और लंबाई है वो तीन इंच है। कागज़ पर मैंने इसलिए कट करके आपको पहले से दिखाया ताकि आपकी चेपी ख़राब ना हो सके और पहले से मैं आपको समझा सकूं कि आपने किस तरीके से ये चौकोर शेप कट करनी है। ये देखें, तीन इंच लंबाई चौड़ाई में कट करके तो सेंटर से हमने जो इंची टेप होती है उतनी चौड़ाई करके तो जो सेंटर से होगा वो उतना फैब्रिक हमने निकाल लेना है। ये चेपी हमने निकाल लेनी है, वो आगे मैं आपको दिखाती जाऊंगी, साथ साथ बताती भी जाऊंगी। ये देखें, इस तरीके से हमने चेपी के ऊपर कागज़ का पीस रखकर तो तीन से चार हमने इस तरह इस तरह के जो चौकोर शेप है वो कट करने हैं। कट करने के बाद हमने फिर चेपी को उसी चेपी को चौकोर शेप चेपी को ट्राउज़र के साथ के फैब्रिक के ऊपर इस तरीके से पेस्ट करेंगे। ये देखिए, मैंने चेपी के ऊपर इस तरीके से चौकोर शेप कट कर ली है और सेंटर में मैंने ये देखें निशान भी लगा लिए हैं। इस तरीके से मैंने निशान लगाए थे। फ्रेंड्स, मेरा गला थोड़ा सा ख़राब हुआ है यहाँ पर, I hope आपको अच्छे से समझ आ रही होगी। अब ये देखें, जो निशान हमने लगाए थे उसी निशान को हमने फॉलो करते हुए सेंटर से हमने जो एक्स्ट्रा चेपी है उसको निकाल देना है। ये देखें, इस तरीके से सेंटर से हमने चौकोर की शेप में ही चेपी को निकाल देना है। बाकी चेपी में भी इसी तरीके से हम निकाल देंगे, कट कर देंगे और बाद में हमने ट्राउज़र के साथ के फैब्रिक ऊपर पेस्ट कर देना है। अब हम एक और चेपी लेंगे। आपके पास बचा हुआ पीस है चेपी का वो ले लें आप। तो ये देखें, चेपी को फोल्ड करके इसकी चौड़ाई होगी तीन इंच और लंबाई इसकी सात इंच है। अब इस तरीके से हमने अच्छे से फोल्ड करके पेंसिल से हम यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करेंगे और लाइन कुछ इस तरीके से हमने ड्रॉ करनी है। ये देखिए आप गौर से यहाँ पर।
आधा इंच हमने सेंटर से फासला छोड़ना है दोनों निशानों के सेंटर से, और इस तरीके से हमने सीधा ऊपर की तरफ जाकर गोलाई के शेप दे देंगे और दूसरे निशान को उसी गोलाई के नोक के साथ मिला देंगे। तो कुछ इस तरीके से हमारे पास शेप बनकर तैयार हो जाएगी। ये आप समझ रहे हैं कि लंबाई में जो है वो नोक वाली लंबी पत्तियां कट की हैं मैंने। इसी तरीके से हमने दो पत्तियां कट कर लेनी हैं और उसको भी हमने इसी तरीके से ट्राउज़र के साथ के फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर देना है। ये देखें, मैंने ट्राउज़र के साथ के फैब्रिक के ऊपर पेस्ट करके सेंटर से फोल्डिंग का फैब्रिक हमने लाजमी छोड़ना है। उसके बाद हम ये देखें गम लेंगे या यू एच यू लेंगे, उसको इस तरीके से हम लगाएंगे और फैब्रिक को फोल्ड करके अच्छे से पेस्ट कर देंगे। तो फ्रेंड्स, जब जब ये आप गम लगाती हैं या यू एच यू लगाती हैं तो लगाने के फ़ौरन बाद आप आयरन कर लिया करें। उससे क्या होता है कि जो फैब्रिक होता है वो बहुत अच्छे तरीके से चिपक जाता है और अच्छे से बैठ भी जाता है। तो ये देखें, एक जो है वो तैयार हो चुकी है चौकोर की शेप, बाकी भी हम इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। बहुत ही खूबसूरत ये Design तैयार होगा। आज तक किसी ने भी आपको ये वाला Design और बहुत आसान तरीके से किसी ने नहीं बताया होगा। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इन सारे Design को स्टिच करेंगे अपनी शर्ट के ऊपर। शर्ट का दामन लेंगे, यानी कि शर्ट का जो घेर है वो लेंगे और उसको इस तरीके से उल्टा रखेंगे शर्ट के घेर को। और जो हमने पट्टी तैयार की थी, ये लंबी पट्टी जो तैयार की थी चेपी वाली, उसको भी हम इस तरीके से उल्टा रखेंगे। और जितना हमने छोटा छोटा फैब्रिक छोड़ा था उसी के ऊपर चेपी के साथ साथ हम सिलाई लगाते जाएंगे। अगर आपको मेरी बात की समझ ना आ रही हो, मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको वीडियो देखकर बहुत जल्दी और बहुत आसानी से समझ आ जाएगी। पट्टी को हम इस तरीके से सीधा करेंगे और किनारे के ऊपर ऊपर फिर से सिलाई लगा देंगे। अगर आपका सिंपल सूट है तो आप मैचिंग फैब्रिक यूज़ करके मैचिंग ट्राउज़र तैयार करें। उसके जो ट्राउज़र के साथ का फैब्रिक होगा वो शर्ट के ऊपर इसी तरीके से डिज़ाइनिंग करें तो बहुत ही खूबसूरत बनेगी ये Design. ये देखें, एक सिलाई हमारी लग चुकी है। अभी हमने दूसरी सिलाई यहाँ पर नहीं लगानी। सबसे पहले हमने ऊपर वाला जो घेर का Design होगा वो तैयार करेंगे। तो ये देखें, सेंटर में हम इस तरीके से चौक की मदद से निशान लगा देंगे। शर्ट के घेर का सेंटर लेंगे। उसके बाद सबसे पहले हमने ये देखें जो चौकोर की शेप का जो हमने तैयार किया था डिब्बी एक फैब्रिक की चेपी की, वो हम लेंगे। उसको इस तरीके से हमने सेंटर में रखना है। मैं अभी फ़िलहाल आपको ये रख कर दिखा रही हूँ कि हमने किस तरीके से डिज़ाइनिंग करनी है, बाद में हम स्टिच करेंगे।
ये देखिए इस तरीके से हम रखेंगे। उसके बाद हम जो लेस ली थी हमने वो इस तरीके से रखेंगे और सिलाई करेंगे। जो पट्टी की हमने दूसरी सिलाई नहीं लगाई थी उसी दूसरी सिलाई के हमने ये देखें इधर सेंटर में हम ये रखेंगे और फिर से हम सिलाई लगा के एंड पर हमने वो पट्टी के ऊपर सिलाई लगानी है। तो इस तरीके से आप अपने Design को रख कर ग्लू की मदद से पेस्ट कर लें ताकि आपको ये वाली पत्तियाँ स्टिच करने में आसानी हो सके। ये देखिए इस तरीके से ग्लू लगाकर हम पेस्ट कर देंगे इस पत्ती को। सेंटर में हमने वो चौकोर शेप वाले डिब्बे रखकर तो हम आपने मेजर कर लेना है कि दोनों साइडों से जो हम पत्तियाँ रखकर स्टिच करेंगे उनका फासला एक जैसा ही हो। इस तरीके से आप इंची टेप की मदद से आप अपने फासले को बराबर कर सकती हैं। ये जो चौकोर शेप की जो डिब्बियाँ हैं उनको हमने पेस्ट नहीं करना, जस्ट हमने ये जो पत्तियाँ हैं लंबाई में उनको ही पेस्ट करना है ग्लू की मदद से। अब हम उनका मेजर कर लेंगे हमने के सेंटर में कितना फासला छूट रहा है, बराबर का फासला हम छोड़ेंगे और यहाँ पर इस तरीके से हम लेस को स्टिच कर देंगे। सबसे पहले हमने जो लंबी जो पत्तियाँ हमने ग्लू की मदद से पेस्ट की थी उनके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे इस तरीके से। सिलाई किनारे के ऊपर ऊपर हम सिलाई लगाते जाएंगे। ये देखें एक पत्ती हमारी स्टिच हो चुकी है। अब हम दूसरी पत्ती पर भी इसी तरह सिलाई लाइन लगा देंगे। उसके बाद हम लेस को स्टिच करेंगे। जितना हमने मेजर किया था कि कहाँ तक हमने लेस को रख कर स्टिच करना है उतना हम स्टिच करके बाकी लेस जो cutting कर देंगे। तीनों जगह पर हमने इसी तरीके से लेस को स्टिच कर दिया है। उसके बाद अब हमने जो पट्टी सिलाई लगानी जो हमने छोड़ी थी वो हम सिलाई लगा देंगे। अब आप यहाँ पर देख सकती हैं कि जो लेस का एंड था और जो पत्तियों का एंड वाला हिस्सा था वो इस पट्टी के अंदर आ चुका है और बहुत ज़्यादा नीटनेस भी आ गई है। सेम इसी तरीके से अगर आप अपने Design को तैयार करेंगे तो बहुत ही प्यारा और नीट तैयार होगा। दामन के घेर की जो पट्टी थी वो स्टिच हो चुकी है। उसके बाद हम अपने घेर को उल्टा करेंगे, इस तरीके से उल्टा रखेंगे और चौकोर नुमा जो डब्बियाँ हमने तैयार की थी उसको भी हम इस तरीके से उल्टा रखेंगे और सेंटर में हमने ये देखें जो खाली जगह है वहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे।
ये देखें नोक जो है डिब्बे की नोक जो है डिब्बे की वो लेस के ऊपर आनी चाहिए और एक नोक ऊपर की तरफ जाएगी। इस तरीके से आपने डिब्बे को रखना है और सेंटर में हमने चप्पी के साथ साथ सिलाई लगा देनी है। ये देखें अब हमने सेंटर से एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है उसको कट कर देना है। बिल्कुल किना जो सिलाई है वो उसके साथ साथ हम cutting कर देंगे। उसके बाद हम इसको सीधी तरफ इस तरीके से फोल्ड कर देंगे, सीधा कर देंगे। बहुत आसानी से सीधा हो जाएगा। उसके बाद आप अच्छे से आयरन करके तो सिलाई लगा दें फिर से किनारे के ऊपर ऊपर। यहाँ पर दो जगह पे सिलाई लगेगी, एक सेंटर में और एक जो डिब्बे के बाहर है जो फैब्रिक इस तरीके से वहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे। सेम इसी तरीके से जो बाकी डिब्बे हैं उनको भी हम इसी तरीके से सिलाई करके तैयार करेंगे। उसके बाद हमारा घेर जो है वो रेडी हो जाएगा। तो ये देखें फ्रेंड्स, शर्ट का जो कुर्ती का जो घेर था हमारा वो तैयार हो चुका है। और देखें कितना खूबसूरत, कितना प्यारा और दिलकश ये वाला Design तैयार हुआ है। तैयार करने के बाद आप अच्छे से आयरन कर लें और इसी एक डिब्बी को अगर आप अपने ट्राउज़र पर तैयार करें और अपने स्लीव्स के ऊपर ये वाला बनाएं तो ये पूरा सूट जो फुल सूट होगा वो बहुत ही खूबसूरत तैयार हो जाएगा और पहना हुआ तो बहुत ही प्यारा लगेगा। तो ये देखें फ्रेंड्स, पूरी जो शर्ट है हमारी वो मुकम्मल हो चुकी है। और ये देखें जो एंड पर जो पट्टी थी उसके ऊपर भी मैंने लेस ही लगाई है। किसी भी फंक्शन पर और ईद पर आप ये वाला Design तैयार करें या बनवा सकती हैं दिखाकर, तो यकीन करें आपका सूट फुल सूट जो है वो बहुत ही खूबसूरत तैयार हो जाएगा। ये देखें इस तरीके से जो डिब्बियाँ हैं वो सेंटर से खाली ही रहेंगी। और शर्ट का उल्टा घेर देखें कितनी सफाई से तैयार हुआ है। और ये देखें शर्ट का नेक Design नेक के ऊपर भी मैंने सेम वही डिब्बी तैयार की है और साइडों में वो देखें वही लेस लेस मैंने यूज़ की है और लेस के सेंटर में मैंने मोती और बटन अटैच किए हैं। इस वाले नेक Design की भी मैं पूरी वीडियो cutting और stitching के साथ अपने चैनल पर शेयर कर चुकी हूँ। आप देखना चाहें तो मेरे चैनल का विज़िट करें, वहाँ पर आपको cutting और stitching के साथ इस नेक Design मिल जाएगा आपको। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ओके फ्रेंड, अल्लाह हाफिज़।